नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग international relations से जुड़ा हुआ एक डिस्कशन करने वाले हैं। हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया और बांग्लादेश की। देखिए, हाल ही में हम लोगों ने अपना रिपब्लिक डे मनाया 26 जनवरी 2021 को। वहां पे आपने देखा होगा रिपब्लिक डे टैबलू में बहुत सारे हमारे राज्यों ने उनकी स्पेशलिटीज को दर्शाया, हमारे आर्म फोर्सेस ने वहां पे करतब दिखाए। इन सब के बीच इस परेड में एक बांग्लादेश का भी एक आर्म फोर्सेस कंटिंजेंट था। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो it's a very good thing, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो इस बार बांग्लादेश से उनका एक आर्म फोर्स कंटिंजेंट था हमारे Republic Day parade में। तो ये बहुत ज़रूरी डेटा बनता है आपके लिए। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हैं, एक सवाल बन सकता है कि this year's Republic Day saw a contingent from which country, तो remember it was from Bangladesh. हम लोग इस डिस्कशन में बात करने वाले हैं इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए यहाँ पे एक आर्टिकल है मार्चिंग फॉरवर्ड टुगेदर। इससे आपने अभी तक अंदेशा लगा लिया होगा कि किस तरह India and Bangladesh are marching ahead. So we will talk about the importance of this and what are the things that we might expect in coming future. So let's begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं, अगर आपको कोई डाउट है, you can directly message me on Instagram. I do reply specially on weekends and I don't reply to hello and hi, just ask your question. इसके साथ ही साथ StudyIQ आपके लिए लाया है comprehensive Prelims का Mains programme for UPSC 2021। ज्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड कीजिएगा ऐप गूगल प्ले स्टोर से and don't forget to subscribe to StudyIQ. Right, चलिए बात करते हैं इंडिया और बांग्लादेश की। देखिए, इस रिपब्लिक डे कंटिजेंट के बारे में तो थोड़ी देर में बात करेंगे, लेकिन इन जनरल अगर हम लोग इंडिया बांग्लादेश की बात करें, स्पेशली पिछले एक डेकेड में 2010 से 2020 तक रिलेशंस काफी अच्छे रहे हैं। जब से शेख हसीना सरकार आई है बांग्लादेश में और मोदी सरकार आई है इंडिया में 2014 से, तब से लेके तो हम ये कह सकते हैं कि India Bangladesh relations have been steadily going up. हम लोगों ने बहुत बार डिस्कशन किया है इंडिया बांग्लादेश मैरीटाइम कोऑपरेशन का, इंडिया बांग्लादेश मिलिट्री कोऑपरेशन का, इंडिया बांग्लादेश ट्रेड कोऑपरेशन का, India giving heavy line of credit यानी funds etcetera to Bangladesh for their development, right. तो इन सबसे हमें पता चल रहा है कि काफी अच्छे रिलेशंस चल रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आई है। मैंने जैसे मैंने आपको बताया कि एक नए हाइट पे पहुंच गई इंडिया बांग्लादेश रिलेशंस, क्योंकि इस साल के Republic Day parade में बांग्लादेश की 122 मेंबर की एक कंटिंजेंट आई थी इंडिया में, जिन्होंने Republic Day parade में भाग लिया। तो चलिए पहले इस कंटिंजेंट के बारे में बात करते हैं, क्यों ये बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, क्योंकि बांग्लादेश की कंटिंजेंट में बांग्लादेश आर्मी के सोल्जर्स भी थे, बांग्लादेश नेवी के सेलर्स भी थे, बांग्लादेश एयरफोर्स के पायलट्स, उनके एयर वॉरियर्स भी थे यहाँ पे।
इस कंटिंजेंट को लीड किया था लेफ्टिनेंट कर्नल अबू मोहम्मद शानूर ने। और जब ये कंटिंजेंट मूव किया परेड में तो उन्होंने मार्च किया एक ट्यून पे। ये ट्यून भी बहुत जरूरी हो जाती है आपके लिए, शोनो एकती मुजीबुर ठेके। This is the tune, listen from the one Mujibur. अब ये मुजीबुर कौन है? Mujibur can be considered as a father of the nation for Bangladesh. Mujibur Rahman is a very very important personality. In fact coincidentally 2021 जो है वो उनकी हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी भी बन जाती है। तो Sheikh Mujibur Rahman, you can consider him to be a connect between India and Bangladesh. Sheikh Mujibur Rahman ने बांग्लादेश फ्रीडम के लिए मुहिम छेड़ दी थी और इनकी मदद की थी इंडिया ने। उस समय पे प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी। आपको याद होगा 1971 में बांग्लादेश को लिबरेट किया गया था और इंडिया की इन्वॉल्वमेंट हो गई थी इसमें। ऑल्दो पावरफुल नेशंस चाहते थे कि इंडिया इसमें इन्वॉल्व ना हो, उसके बावजूद इंदिरा गांधी ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप लिया और इंडिया को इन्वॉल्व किया इसमें, फाइनली बांग्लादेश को लिबरेट किया, राइट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट बन जाती है। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये हमेशा होता है कि हमारे Republic Day parade में किसी और आर्मी की कंटिंजेंट आके परेड में शामिल होती है? देखिए, नॉर्मली केवल इंडियन आर्म फोर्सेस और इंडियन स्टेट्स के टैबलू होते हैं, लेकिन कुछ सालों से हम देख सकते हैं कि फ्रेंडली नेशंस के जो आर्म फोर्सेस की कंटिंजेंट है वो इंडिया में भाग ले चुकी है। ऐसा नहीं है कि बांग्लादेश ही पहला है, नहीं, Bangladesh is actually third country, तो तीसरी कंट्री है जिसकी आर्म कंटिंजेंट ने Indian Republic Day parade में भाग लिया। इससे पहले भी फ्रेंच सोल्जर्स पहली बार आए थे जिन्होंने Republic Day parade में उन्होंने भाग लिया था 2016 में। अगले ही साल 2017 में यूएई की एक मिलिट्री कंटिंजेंट भी आई थी जिन्होंने Republic Day parade में भाग लिया था। ऑल्दो 2018-19 में किसी और देश को इन्वाइट नहीं किया गया था, but this time it is Bangladesh. So Bangladesh is the third nation to send their contingent here in recent times, right. A very very important development, please इसको याद रखिए, इस फैक्चुअल इंफॉर्मेशन को फ्रॉम एग्जाम पर्सपेक्टिव। अब जरूरी बात यह होती है कि व्हाट डज दिस सिग्निफाई, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। देखिए, पहली इंपॉर्टेंस तो यह है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंडिया ने बांग्लादेश की बहुत ज्यादा मदद की है उनकी इंडिपेंडेंस में। तो ये जो लेटेस्ट जेस्चर है जहां पे बांग्लादेश ने अपनी कंटिंजेंट को Indian Republic Day पर भेजा है, it completely shows that they are thankful to India, कि इंडिया की कंट्रीब्यूशन काफी रही है बांग्लादेश की इंडिपेंडेंस में, इसको वो एक्नॉलेज कर रहे हैं कहीं ना कहीं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें ये क्या और दर्शाता है, ये दर्शाता है डीप मिलिट्री रिलेशंस जो इंडिया और बांग्लादेश के बीच डेवलप हो रहे हैं पिछले एक दशक से। जैसे मैंने आपको बताया कि इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस काफी अच्छे रहे हैं। जब से शेख हसीना सरकार आई है उनके रिलेशंस पहले मनमोहन सिंह सरकार के साथ भी अच्छे थे, और जब से 2014 से मोदी सरकार आई है तब से the relations have gone up and up always. So deep military relations between India and Bangladesh are also signifying this particular gesture which Bangladesh has shown. तो इन सब चीजों से एक हम लोग अंदेशा लगा सकते हैं कि आने वाले समय में क्या हो सकता है। देखिए, जैसे कि बांग्लादेश ने अपनी कंटिंजेंट भेजी इंडिया में, 1971 में इंडिया का काफी योगदान रहा है। तो अगर हम लोग 1971 की बात करेंगे तो अभी 50 साल हो रहे हैं, तो इस साल बांग्लादेश की गोल्डन जुबली है इंडिपेंडेंस की। तो जैसे बांग्लादेश ने जेस्चर दिया, उनकी कंटिजेंट भेजी है, तो हम लोग एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इंडिया भी रेसिप्रोकेट कर सकता है, कि इंडिया की भी कोई कंटिजेंट जा सकती है Bangladesh on their independence day. और उनकी इंडिपेंडेंस डे आती है एग्जैक्टली 2 महीने बाद, यानी कि मार्च 26 को, राइट। और इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें 2021 की, एक बहुत ही लैंडमार्क ईयर है for Bangladesh and both for India Bangladesh relations. Bangladesh की तो मैंने आपको बता दी कि 50 साल हो जाएंगे उनके इंडिपेंडेंस को। इसके अलावा इंडिया और बांग्लादेश के डिप्लोमेटिक रिलेशंस को भी 50 साल हो जाएंगे। तो काफी अच्छे रिलेशंस चल रहे हैं और हम लोग अंदेशा लगा सकते हैं कि आगे चल के भी अच्छे रिलेशंस होंगे और एक जेस्चर जरूर इंडिया की तरफ से आ सकता है कि वो भी अपनी कंटिजेंट भेजे। बट हम लोग अपना डिस्कशन एंड करेंगे एक आशा के साथ कि इससे भी बढ़कर कुछ इंडिया करे, यानी कि एक और बड़ा जेस्चर दिखाए। देखिए, हम लोग इंडिया बांग्लादेश की जब भी बातें करते हैं, मैंने आपको कहा कि पिछले एक दशक से रिलेशंस काफी अच्छे चल रहे हैं, पॉजिटिव चल रहे हैं बिल्कुल, बट ऐसा नहीं है कि दोनों के बीच प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है ही, हम लोग जानते हैं कि पहले से ही बाउंड्री डिस्प्यूट था, तो हम लोगों ने लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट साइन किया 2015 में, तो कुछ हद तक boundary has been resolved. Porous border है तो माइग्रेशन की प्रॉब्लम है, ड्रग ट्रैफिकिंग की प्रॉब्लम है, बॉर्डर मॉनिटरिंग की प्रॉब्लम है, तो these have to be resolved through cooperation. और जिस तरह की मिलिट्री कोऑपरेशन चल रही है, तो आशा करते हैं आगे चल के इंडिया और बांग्लादेश और भी ज्यादा कोऑपरेट करेंगे for border monitoring. But right now one of the main problems between India and Bangladesh is with respect to water sharing. और इनफैक्ट अगर मैं वाटर शेयरिंग की बात करूं तो वाटर शेयरिंग में हम लोग बात कर सकते हैं तीस्ता की। Teesta river is one. In fact India और बांग्लादेश 54 रिवर शेयर करते हैं जहां पे वाटर शेयरिंग एग्रीमेंट नहीं है। तो प्रोबेबली एक जेस्चर ये हो सकता है कि इंडिया एक agreement on water sharing finalise करा दे 2021 में, which marks 50 years of diplomatic relations with Bangladesh. Again, uh, we do know West Bengal में इस साल इलेक्शन है, तो इलेक्शन के बाद शायद इस चीज पे कोई डेवलपमेंट हो जाए, but let's hope for the best and the gesture would be for better water sharing between India and Bangladesh. अगर ये होगा तो और भी हमारे रिलेशंस अच्छे हो जाएंगे हमारे पड़ोसी बांग्लादेश के साथ। That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।